नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Future Retail Limited के बारे में और बेसिकली इसमें हम लोग न्यूज़ भी देखेंगे और इसके डेटा में क्या क्या चेंजेस, क्या क्या इनके फैक्ट और फिगर चेंजेस हुए हैं बीते कुछ महीनों में, तो सब कुछ हम लोग दोस्तों देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे महत्वपूर्ण बात जो आपको जाननी ज़रूरी है वो है दोस्तों ये वाली, Future is currently contesting a recent Delhi High Court ruling that had ordered the company to halt the sales of retail assets to Reliance Industries. तो बेसिकली आपको जैसा कि पता था कि मुकेश अंबानी जो है वो जो Future Retail के जो स्टेक थे उसको एक्वायर करने वाला था ऑलमोस्ट 80% तक का, बट ये जो प्रॉब्लम है ये, ये क्यों रुक गई, यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने इसको रोक दिया। बेसिकली इश्यूज थे इसी वजह से इन्होंने रोक दिया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जो नेक्स्ट लाइन अगर आप पढ़ेंगे तो the deal has already got a note. तो बेसिकली मैं आपको पहले सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आप नोट का मीनिंग जानिए। नोट बेसिकली होता है किसी भी मीन्स इशारों में यस कहना, मीन्स बेसिकली इशारे में उनको यस का मीन्स साइन देना एक टाइप का। और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो नेक्स्ट अगर आप देखिए तो सेबी ने इनको एक तरीके से यस का नोट दिया था, तो बेसिकली इनको जो इशारे में इनको गॉट परमिशन मिल गई थी, लेकिन अभी यहाँ पे फिर से दिल्ली हाई कोर्ट में ये केस चल रहा है। तो जब तक जब तक कोई भी हम लोग जब तक हाई कोर्ट किसी भी निर्णय पे नहीं आता तब तक हम कोई किसी भी चीज़ को नहीं कह सकते, क्योंकि हाई कोर्ट सबसे टॉप पे है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई भी आ, कोई भी निष्कर्ष नहीं निकल के आया है। तो अब आइए हम लोग चलते हैं थोड़े डेटा पे देखते हैं और वहाँ से निष्कर्ष निकालते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे कि फ्यूचर रिटेलर का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो ऑलमोस्ट two thousand five hundred sixty two crore का है। वहीं अगर आप देखेंगे तो इनके डेप्थ में दोस्तों ये बहुत ही डेंजरस वाली बात है। अगर आप यहाँ देखेंगे तो इनका जो डेप्थ है वो है दोस्तों 8,889। तो जाहिर सी बात है जब तक इनको किसी अच्छी खासी कंपनी का सपोर्ट नहीं मिलेगा, जैसे कि रिलायंस या फिर कुछ भी हो, किसी भी टाइप की बड़ी इंटरप्राइज अगर जब तक नहीं साथ देती तब तक इनका ये डेप्थ नहीं हट सकता। बेसिकली डेप्थ है तो यहाँ पे इनको इंटरेस्ट भी देना पड़ता है, ये बात आप ध्यान में रखिए। फ्री में कोई आपको कर्ज नहीं देगा, आपसे उ, उ, उसका भी तो कुछ फ़ायदा होना चाहिए। तो बेसिकली यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर में है इस समय Future Retail. और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे R O R O C maintain तो है ऑलमोस्ट 11 का है, बट ये कुछ खास नंबर नहीं है 11 अगर आप ध्यान से देखिए, क्योंकि सेल्स ऑलरेडी माइनस में अभी भी चल रही हैं। और वहीं अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो आपका जो ई पी एस है वो ऑलमोस्ट अभी माइनस में चल रहा है, ऑलमोस्ट अगर आप देखिए तो 47 के नियर अबाउट है। तो ये एक बड़ा नंबर होता है, जब तक ये ऑलमोस्ट रिकवरी करके ऑलमोस्ट प्लस में नहीं आता तब तक हम इसे एक अच्छा ई पी एस नहीं कर सकते।
अगर हम लोग यहाँ पे देखें कि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो सेल्स ग्रोथ है इनकी ऑलमोस्ट ये कहीं जा ही नहीं रही है, एक तरीके के साइड वेज पे है। वहीं अगर आप Profit देखेंगे तो Profit ये हल्का सा बाउंस बैक किया था, बट यहाँ पे फिर डिक्लाइन आ गया। और फिर अगर आप यहाँ पे आर ओ ई को देखिए तो रिटर्न ऑन इक्विटी जो है आपका वो कहीं जा ही नहीं रहा है। बेसिकली कंपनी किसी भी टाइप का इंप्रूवमेंट नहीं कर रही है। अगर दोस्तों आप यहाँ पे बोरोइंग वाले सेक्शन में अगर आप यहाँ पे नज़र डालिए, जो बोरोइंग है इनकी, ये अगर आप देखेंगे तो बढ़ती चली जा रही है हर साल, मीन्स हर ईयर में ये आपको बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। यहाँ पे मार्च 2020 में अगर आप देखिए तो ऑलमोस्ट ये 4362 के नियर अबाउट बढ़ गया। तो ये बहुत ज़्यादा एग्जैक्टली पूरी बहुत ज़्यादा जंप है बोरोइंग में, जो कि एक गलत बात है दोस्तों। यहाँ पे अगर आप कर्ज बढ़ा रहे हैं तो एक तरीके से कर्ज का सही से इस्तेमाल भी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये कर्ज का सही से इस्तेमाल करते तो हमें आर ओ जो आर ओ सी है, रिटर्न ऑन कैपिटल इक्विटी जो है वो आपका एक अच्छे खासे लेवल पे होता, बट यहाँ पे यूटिलाइजेशन भी नहीं हो रहा है। और एक्स्ट्रा में अगर आप देखेंगे तो इनको जो है इंटरेस्ट पे इनका जो डेप्थ है वो भी चुकाना पड़ रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपनी के पास प्रेशर है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो इनका जो पूरा पूरा अगर पहले आप देख लीजिए कि यहाँ पे जो इनका ऑपरेटिंग कैश फ्लो है वो एग्जैक्टली घट गया है, माइनस में इस समय चल रहा है। और अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो पूरा का पूरा डेटा अगर आप यहाँ पे उठा के देख लीजिए, Profit बिफोर टैक्स से लेके नेट कैश फ्लो तक का आपका पूरा कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं देखा गया है। बस यहीं पे जो एडजस्टमेंट है आपका, यहाँ पे आपको थोड़े से अच्छे यहाँ पे संकेत मिले हैं, ऑलमोस्ट टू थाउ two thousand one hundred twenty one तक का यहाँ पे इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिला है। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे वर्किंग कैपिटल कैपिटल चार्जेस आपके माइनस में यहाँ चल रहे हैं, फिर टैक्स पेड भी इनका माइनस में चल रहा है और ऑलमोस्ट इन्होंने अगर आप देखिए तो टैक्स भी ऑलमोस्ट नहीं ही पे किया है। वहीं अगर आप देखेंगे तो जो ऑपरेटिंग कैश फ्लो है वो भी इनका ऑलमोस्ट माइनस में। तो जब पैसा ही नहीं है तो कहाँ से हैंडल होगा सारी चीज़ें, सारी मैनेजमेंट। तो एक तरीके से धीरे धीरे करके वो और ही मीन्स अंडर प्रेशर आते रहेंगे और फिर उसके बाद एक टाइम पे ऐसा आएगा कि ना इधर में ना उधर में बचेगी कंपनी। अगर दोस्तों हम लोग प्रोमोटर्स के बारे में अगर डिस्कशन करें तो यहाँ पे पब्लिक के पास सबसे ज़्यादा है, क्योंकि ऐसा पब्लिक ने सुना था कि इसमें न्यूज़ वगैरह आई थी तो इनमें सबसे ज़्यादा इनका यही मीन्स न्यूज़ बेस कभी भी आप ट्रेडिंग मत करिए, क्योंकि वहीं पे एग्जैक्टली नाइन्टी फाइव परसेंट लोग वहीं पे फंसते हैं। ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अभी सिक्सटी सिक्सटी थ्री परसेंट तक की यहाँ पे पब्लिक के पास होल्डिंग है। तो बेसिकली यहाँ पे आपको इसीलिए जो है इसमें बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन दिखता है। और वहीं अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर्स जो हैं वो 28 परसेंट तक की होल्डिंग रखे हैं ऑलमोस्ट। अगर आप देखें तो इनके जहाँ पे आ, मैं प्रमोटर्स की अगर प्लेज के बारे में डिस्कशन करूँ तो ये यहाँ पे हर क्वार्टर में अगर आप देखें तो यहाँ पे इंक्रीजमेंट आपको देखने को मिला है। तो ये थोड़ी सी गंभीर विषय वाली बात है। और वहीं अगर आप देखेंगे तो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन वाले भी सिक्स परसेंट की होल्डिंग रखे हैं, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस भी रखे हैं टू पॉइंट नाइन वन की। तो ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डी I I's वाले भी मीन्स एग्जैक्टली फंस गए हैं लेके। तो बेसिकली अब आप सोच लीजिए डी I I's वाले इन्वेस्टमेंट किए हैं तो इसका मतलब आप सोचोगे कि बहुत मीन्स ये आगे आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा जंप करेगा, बट ऐसा नहीं है दोस्तों, डी I I's वाले भी फंस जाते हैं। हालाँकि अगर आप जो है जो येस बैंक वगैरह जो स्टॉक थे उनके अगर आप जो प्रमोटर्स होल्डिंग देखेंगे तो वहाँ पे भी उन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे अमाउंट में डी I I's और एफ I I's ने इन्वेस्टमेंट किया था, बट वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वो उन लोग को भी एग्जैक्टली घाटा हुआ है। तो बेसिकली यही मैं कहना चाहता हूँ कि आप जो भी फैक्ट और फिगर हैं उनको अप टू डेट रखिए और उसी हिसाब से आप अपना जो भी न्यूज़ निकल के आ रही है उसको एग्जैक्टली ट्रैक करिए कि वो न्यूज़ हो भी रही है या फिर नहीं भी हो रही है। तो सब कुछ आपको जाननी बहुत ही ज़रूरी है, फिर उसके बाद आप कोई निष्कर्ष निकालिए। तो यहाँ पे अभी अगर हम देखें तो इन, इनके जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो किसी भी टाइप का पॉजिटिविटी नहीं दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसको एज ए बहुत ही वर्स्ट स्टॉक कहेंगे अभी के टाइम पे, जब तक इसमें इंप्रूवमेंट नहीं दिखता है। अगर आप यहाँ पे इनके पीयर कंपनीज में कंपेयर करिए तो पीयर कंपनीज इनकी जो है ऑलमोस्ट ये रैंक करता है first second third fourth fifth और सिक्स सिक्स पोजीशन पे ये अभी रैंक करता है। और सबसे ज़्यादा यहाँ पे अगर आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो ईपीएस में माइनस चल रहा है वो यही है Future Retail. और अगर आप यहाँ पे देखें तो जो आपका जो आर ओ सी है वो ऑलमोस्ट ग्यारह तक का चल रहा है। और बाकी अगर आप देखिए तो बाकी कंपनियों का काफ़ी अच्छा मीन्स चल रहा है। हालांकि यहाँ पे आपको आदित्य बिरला का थोड़ा सा कम है, थर्टीन का है, बट ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऐसे स्टॉक हैं जो ऑलमोस्ट फिफ्टीन या ट्वेंटी के ऊपर चल रहे हैं। वहीं अगर हम देखें तो यहाँ पे कुछ मार्केट कैपिटलाइजेशन के मामले में भी Future Retail काफ़ी अच्छा नहीं है, क्योंकि उनके पास almost two thousand five five hundred sixty two crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और वहीं अगर हम लोग डेप्थ को देखें तो डेप्थ तो इनके बाद भर भर के डेप्थ है। तो यही सारी चीज़ें हैं दोस्तों, आपको देखनी बहुत ही ज़रूरी है अगर आप as a long term investment करते हैं। सो, मेरे हिसाब से Future Retail अभी के लिए यहाँ पे एक अच्छा स्टॉक नहीं रहने वाला है और अगर आपकी जो मर्ज़ी आप वो उसमें ले सकते हैं। हालांकि यहाँ पे अभी किसी भी प्रकार के बाइंग के या फिर एक फ्यूचर डिमांड के ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है। तो आशा करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और मिलते हैं अनदर एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।